हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका mechanical properties of fluid chapter का क्वेश्चन है और बच्चों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में हमें फाइंड क्या करना है, find the coefficient of viscosity of the liquid. Liquid का हमें viscosity फाइंड करना है, ठीक है, जिसे coefficient of viscosity भी बोला जाता है। तो बच्चों जो coefficient of viscosity होता है उसका सिंबल ये होता है, ठीक है, और इसका जो फॉर्मूला होता है this is coefficient of viscosity is equal to stress divided by strain rate होता है, ठीक है। अब देखो बच्चों स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है फोर्स डिवाइडेड बाय एरिया। ये कौन सा वाला फोर्स है बच्चों, ये विस्कस फोर्स है, ठीक है, viscous force divided by area. और स्ट्रेन रेट का मतलब क्या होता है, स्ट्रेन रेट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वेलोसिटी डिवाइडेड बाय थिकनेस। ये एल क्या है बच्चों, थिकनेस है। एक्चुअली बच्चों यहाँ पे क्या है, एक ये टेबल है और यहाँ पे एक ये मेटल का ब्लॉक है, ठीक है, और यहाँ पे बच्चों एक लिक्विड है, एक थिन फिल्म है, मतलब लिक्विड की एक थिन लेयर है, बहुत पतली सी लेयर है। ये टेबल के ऊपर एक थिन लेयर है लिक्विड की और इसके ऊपर एक मेटल का ब्लॉक रखा है। तो ये जो मेटल का ब्लॉक है बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं है, ठीक है, हल्का फुल्का ही है, ताकि जब हम इसे इस स्ट्रिंग की हेल्प से इसे खींचेंगे ना, ये स्ट्रिंग देखो, ये यहाँ पे एक लोड लगा हुआ है, तो ये नीचे की तरफ एक फोर्स अप्लाई करेगा। अभी अभी यहाँ से ये बच्चों लॉक हो रखा है, ठीक है, तो जब हम इसकी पिन को रिमूव करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा, then ये मूव करने लगेगा नीचे की तरफ, तो ये भी मूव करने लगेगा, तो ये इस लिक्विड के ऊपर स्लाइड करने लगेगा, ठीक है। तो बच्चों ये यहाँ पे नीचे की तरफ एक फोर्स लगेगा, तो यहाँ पे ये लिक्विड क्या होता है बच्चों, विस्कस होता है, तो ये विस्कस लिक्विड क्या करेगा, ये भी इसके मोशन को अपोज करेगा, तो अपोजिट डायरेक्शन में एक विस्कस फोर्स लगाएगा, मतलब इसके मोशन को अपोज करने की कोशिश करेगा। अगर ये फोर्स लगेगा तो ये फोर्स इसे आगे धकेलने की कोशिश करेगा, तो ये भी अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा, जिसे हम विस्कस फोर्स बोलते हैं, ठीक है। अब देखो बच्चों जरा मैं क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ। क्वेश्चन में कह रहा है metal block of area 0.10 metre square. Metal block जो है बच्चों, इसका जो एरिया है, ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला जो लिक्विड के कांटेक्ट में, ये वाला एरिया इतना दे रखा है 0.10 मीटर स्क्वायर, तो एरिया लिख देते हैं यहाँ पे 0.10 metre square is connected to a zero point, ये, ये जो बच्चों, ये जो मेटल ब्लॉक है ये 0.010 के जी मास से कनेक्टेड है, तो ये इस स्ट्रिंग की हेल्प से इसके साथ कनेक्टेड है, तो ये मास कितना दे रखा है 0.010 के जी दे रखा है, ठीक है। तो बच्चों मास चलो मैंने लिख दिया यहाँ पे 0.01 के जी लिख दिया। एक्चुअल मैं यहाँ पे एक और जीरो लगा हुआ है ना, मैं उस जीरो को यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि कैलकुलेशन फिर ईजी हो जाएगी, ठीक है। आप लिख भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर आपका भी सेम आएगा, ठीक है। नाउ बच्चों तो ये आपका क्या है, एक पुली मास सिस्टम है, तो हमें इस पुली मास सिस्टम को massless कंसीडर करना है और frictionless भी कंसीडर करना है। massless से कंफ्यूज मत होइएगा, ये जो स्ट्रिंग है इस स्ट्रिंग का मास कंसीडर नहीं करना, बस मतलब इस स्ट्रिंग को massless समझना है, बाकी हमें इसका मास कंसीडर करना है, ठीक है, इस बॉडी का मास कंसीडर करना है, ओके।
आगे कह रहे हैं liquid with thin film thickness. तो बच्चों यहाँ पे ये लिक्विड यहाँ पे प्लेस हो रखा है, ये टेबल है, इस टेबल के ऊपर ये लिक्विड है, लिक्विड के ऊपर ये ब्लॉक है। तो इस लिक्विड का जो थिकनेस दे रखा है, फिल्म थिकनेस, ये लिक्विड फिल्म थिकनेस 0.30 मिलीमीटर दे रखा है। तो फॉर्मूले में बच्चों ये जो एल होता है, एल का मतलब थिकनेस ही होता है। तो इसका जो थिकनेस दे रखा है बच्चों कितना दे रखा है, 0.30 मिलीमीटर दे रखा है। तो इसे हम फाइनली बच्चों इस थिकनेस को मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो 0.30 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री से इसे मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आपका मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। This is thickness and this is area, okay. आगे लिखा है बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, when release the block moves to the right with constant speed. देखो बच्चों विद कांस्टेंट स्पीड लिखा हुआ है। अब देखो यहाँ पे कुछ समझना पड़ेगा आपको। देखो बच्चों क्या कह रहा है, when release का मतलब यह है कि जैसे ही हम यहाँ पे बच्चों अभी क्या है, अभी ये मूव नहीं कर रहा है, तो हम इसे जैसे ही अनलॉक करेंगे ना, यहाँ से एक पिन रिमूव करनी होती है तो ये मूव करने लगेगा, क्योंकि नीचे की तरफ एक फोर्स लगने लगेगा, समझ रहे हो ना। जो इसका वेट होगा उसकी वजह से नीचे एक फोर्स लगेगा, तो वो किसके बराबर होगा, एम इंटू जी के बराबर होगा। एम तो इसका मास ये दे रखा है, जी मतलब 9.8 की वैल्यू, ठीक है। तो बच्चों ये फोर्स क्या करेगा, इस पे लगेगा, यहाँ पे भी उतना ही टेंशन फोर्स लगेगा, जितना ये mg है उतना ही यहाँ पे भी फोर्स लगेगा। लेकिन बच्चों ये लिक्विड भी क्या करता है, अपोजिट डायरेक्शन में एक विस्कस फोर्स लगाता है। लिक्विड भी क्या करता है, एक विस्कस फोर्स लगाता है। लेकिन बच्चों यहाँ पे ये जो हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट इसलिए कर रहे हैं ताकि हम कोफिशिएंट ऑफ viscosity कैलकुलेट कर सकें। तो इस एक्सपेरिमेंट के लिए जो नेसेसरी कंडीशन होती है वो ये होती है कि ये जो ब्लॉक है बच्चों ये कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करना चाहिए, मिनिमम कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करना चाहिए। देखो यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा हुआ भी है, when release the block move to the right with constant speed. तो ये टुवर्ड्स राइट मूव कर रहा है, इधर मूव करने लग गया ये, ये लिक्विड के ऊपर क्या कर रहा है, ऐसे स्लाइड कर रहा है ऊपर ये ब्लॉक। तो कांस्टेंट स्पीड से, वेलोसिटी से या कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है। ये वेलोसिटी कितनी दे रही है, 0.085, ये वेलोसिटी, ठीक है। तो ये वेलोसिटी कांस्टेंट होनी चाहिए 0.085। तो बच्चों ये वेलोसिटी कांस्टेंट कब होती है, पता है आपको कब होती है? जब ये फोर्स और ये फोर्स सेम होगा। जब ये जो नीचे की तरफ जो अप्लाइड फोर्स है ना, ये वाला बच्चों, ये वाला फोर्स, यहाँ पे ये टेंशन क्रिएट हो रही है, तो ये टेंशन इसी के बराबर होगी, ये टेंशन यहाँ पे इस mg के ही बराबर है, ठीक है, इस mg के बराबर टेंशन है। तो बच्चों ये जो, आ, ये जो फोर्स है ना और ये जो फोर्स है दोनों बराबर होने चाहिए। अब कुछ बच्चे सोचेंगे कि सर आप ऐसे क्यों बोल रहे हो कि ये फोर्स और ये फोर्स दोनों बराबर होंगे, तो ये तो मूव करेगा ही नहीं। बच्चों मूव करता है, मूव करता है। आ, आ, अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो इसका मतलब ये आपको फिजिक्स की बहुत अच्छे से नॉलेज नहीं हुई है, ठीक है। आप सेकंड और थर्ड चैप्टर चैनल की प्ले लिस्ट में जाइए, चैप्टर सेकंड और थर्ड पढ़िए अच्छे से, वहां पे मैंने ये चीज़ें एक्सप्लेन कर रही है। चलो मैं इसे एक चीज़ से बताता हूँ। मान लो बच्चों, मान लो इधर ये 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, मान लो ये 10 न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है, ये जो लिक्विड लगा रहा है इधर इस मोशन को रोकने के लिए, और इधर भी क्या लग रहा है बच्चों, मान लो इधर ये 10.0001 न्यूटन का फोर्स लग रहा है।
तो बच्चों इधर का फोर्स अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा होगा ना तो ये क्या करेगा, ये हल्के हल्के मूव करने लगेगा, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करने लगेगा। समझ में आ रहा है कुछ? तो ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, ये ऑलमोस्ट क्या है बच्चों, एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज है, तो हम इन दोनों को इक्वल मान लेते हैं। समझ में आ रहा है, इन दोनों को इक्वल मान लेते हैं। तो बच्चों हमें ये वाला जो एफ है इसे विस्कस फोर्स बोलते हैं, ये वाला एफ जो इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो यहाँ पे ये दिस इज विस्कस फोर्स. तो ये, ये जो विस्कस फोर्स होगा जो कि इसी के, ये इसी के क्या होगा, काफी क्लोज होगा, तभी जब ये दोनों बहुत ज्यादा क्लोज होते हैं तभी ये कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता है। समझ में आ रहा है? तो हम बच्चों ये जो विस्कस फोर्स है इसे हम mg के ही इक्वल लेंगे। समझ में आ रहा है, इसी mg के इक्वल लेंगे, ये जो mg लग रहा है, ठीक है। तो बच्चों चलो मैं इसे मॉडिफाई कर देता हूं। ये F, ये A का, ये डिवाइडेड बाय A है, ये A नीचे आ जाएगा और बच्चों ये आपका वेलोसिटी और L ऊपर चल जाएगा। तो बच्चों ये जो आपका F है एक्चुअल में ये विस्कस फोर्स है, ये किसके इक्वल है, इस mg के ही इक्वल है। तो यहाँ पे m इंटू जी आ जाएगा, इंटू L आ जाएगा, ये एरिया इंटू वेलोसिटी आ जाएगा। समझ में आ रहा है? अब हमें जस्ट बच्चों वैल्यू पुट करनी है, बाकी कुछ नहीं करना है। देखो यहाँ पे मास कितना दे रखा है, मास दे रखा है जीरो पॉइंट जीरो वन, ये जीरो वन के जी, तो यहाँ जीरो पॉइंट जीरो वन मैंने लिख दिया, इंटू जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट होता है। थिकनेस कितना दे रखा है बच्चों, zero point thirty into ten की power minus three, this is thickness, divided by area कितना दे रखा बच्चों, zero point ten metre square. Okay, इतना समझ में आ रहा होगा। और बच्चों वेलोसिटी कितना दे रखा है, ये कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा था, तो वेलोसिटी कितनी दे रखी थी बच्चों, यहाँ पे zero point zero eight five metre per second दे रखी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका zero point zero eight five metre per second. इतना बच्चों समझ में आ रहा है। अब देखो एक और चीज बताता हूँ। देखो यहाँ पे डेसिमल के बाद दो डिजिट है, यहाँ पे डेसिमल के बाद भी दो डिजिट है, तो ये डेसिमल रिमूव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका वन इंटू ये 9.8, ये वन ये वन डिवाइडेड बाई ये टेन हो गया, ठीक है। तो ये डेसिमल हटा दिया मैंने, ये डेसिमल डेसिमल हट जाएंगे, तो ये वन डिवाइडेड बाई टेन हो जाएगा, nine point eight into zero point thirty into ten की पावर माइनस थ्री। अब बच्चों इस डेसिमल को अगर मैं हटाऊंगा ना तो ऊपर टेन की पावर थ्री चला जाएगा, ये तो नीचे एट्टी फाइव हो जाएगा, ये डेसिमल मैंने हटा दिया तो ऊपर टेन की पावर थ्री हो जाएगा। इतना समझ में आ रहा है? तो ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल हो जाएगा। ओके, अब देखिए बच्चों इसे आगे हम सॉल्व कैसे करेंगे। देखो जैसे 9.8 है ना, तो 9.8 को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, 98 इंटू टेन की पावर माइनस वन लिख सकता हूँ ना। ये डेसिमल मैंने यहाँ से हटाया तो 10 की पावर माइनस वन हो गया। 0.30 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, टेन थर्टी इंटू टेन की पावर माइनस टू लिख सकता हूँ। अब बच्चों ये जो 10 है ना, 10 को मैंने ऊपर भेज दिया, तो 10 को अगर मैं ऊपर भेजूंगा तो 10 की पावर माइनस वन हो जाएगा, और ये डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे ये 85 हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है? तो बच्चों अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा बताओ। इन दोनों का मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, four two carry three nine zero twenty seven twenty eight twenty nine two nine four zero आ जाएगा। टेन की पावर माइनस वन, टेन की पावर माइनस टू, टेन की पावर माइनस वन क्या होगा, टेन की पावर माइनस फोर हो जाएगा, डिवाइडेड बाय एट्टी फाइव हो जाएगा। इन दोनों को डिवाइड करते हैं, चलो ठीक है। तो मैं कैलकुलेटर से इन दोनों को डिवाइड करके बता रहा हूं कि कितनी वैल्यू आ रही है।
बच्चों ये इसका जो डिवीजन आ रहा है वो आ रहा है आपका thirty four point five eight eight into ये टेन की पावर माइनस फोर। नाउ बच्चों इसे राउंड ऑफ में भी लिख सकते हैं, thirty four point five eight eight को सिक्स भी लिखा जा सकता है, ठीक है, इंटू टेन की पावर माइनस फोर। नाउ बच्चों इसे साइंटिफिक नोटेशन में लिख लीजिए। अगर मैं इस डेसिमल को इधर शिफ्ट कर देता हूँ, थ्री पॉइंट फोर सिक्स इसे लिख देता हूँ, अगर डेसिमल मैंने इधर शिफ्ट कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पे बच्चों क्या हो जाएगा, टेन की पावर वन हो जाएगा और यहाँ पे टेन की पावर माइनस फोर भी होगा। तो now this is coefficient of viscosity हो जाएगा आपका three point four six into ये टेन की पावर वन, टेन की पावर माइनस फोर क्या हो जाएगा, टेन की power minus three, four, minus four one, ten की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। तो बच्चों ये आपकी वैल्यू आ गई पास्कल सेकंड में। कोफिशिएंट ऑफ viscosity का जो यूनिट होता है वो पास्कल सेकंड होता है। और एक और यूनिट होता है बच्चों इसका, आप चाहो तो इसमें भी लिख सकते हो, और, और क्या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर सेकंड भी होता है इसका यूनिट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, ओके।